Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि वीडियो में हम बात करेंगे paramedical कोर्स की। जी हाँ, वीडियो में हम देखेंगे कि paramedical कोर्स क्या होते हैं, paramedical का मतलब क्या होता है और योग्यता क्या रहती है कोर्स में एडमिशन के लिए। इसके अलावा हम बात करेंगे paramedical के अंदर कौन-कौन से कोर्स होते हैं और paramedical कोर्स में एडमिशन का क्या प्रोसीजर रहता है, आप इसमें एडमिशन कैसे ले सकते हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे कि paramedical जब आप कोर्स कर लेते हैं तो इसके बाद जॉब स्कोप क्या है, साथ ही सैलरी कितनी मिलती है paramedical स्टाफ को, और टॉप कोर्स हम देखेंगे कि एमपी के कौन से अच्छे कोर्स हैं जिनमें आप ज़्यादा जॉब स्कोप है। तो फ्रेंड्स, paramedical से रिलेटेड सारा कुछ इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम देखेंगे paramedical का इंट्रोडक्शन। फ्रेंड्स, बात करेंगे paramedical के हिंदी में हिंदी मीनिंग की, तो आप देखेंगे paramedical का मीनिंग होता है सह चिकित्सीय। सह चिकित्सीय को फ्रेंड्स आप समझ सकते हैं जो भी इन्वेस्टिगेशन होती हैं मेडिकल फील्ड में, तो फ्रेंड्स इन्हें जो परफॉर्म करता है उसे ही हम paramedical स्टाफ कहते हैं। जैसे कोई भी ब्लड टेस्ट होता है या फिर कोई भी एक्सरे, सीटी स्कैन, एमआरआई या भी कोई भी आपकी जांच होती है, तो इन जो भी इन्वेस्टिगेशन को करता है उन्हें हम paramedical स्टाफ कहते हैं। फ्रेंड्स, मेडिकल फील्ड का ही ये स्टाफ होता है। इसके बाद हम देखेंगे कि कौन-कौन से कोर्स आते हैं paramedical के अंदर। तो इसमें आपको चार प्रकार के कोर्स मिल जाएंगे। पहला जो कोर्स होता है वो होता है सर्टिफिकेट कोर्स। सर्टिफिकेट कोर्स की ड्यूरेशन होती है छः से छः महीने से एक साल के बीच। ऐसे ही डिप्लोमा कोर्स की हम बात करेंगे तो डिप्लोमा कोर्स आपका दो साल का रहता है। इसके अलावा बात करेंगे डिग्री कोर्स की, तो डिग्री कोर्स आपका तीन साल का रहता है। इसके बाद फ्रेंड्स पीजी कोर्स अगर आप करते हैं तो आपका इसका अलग-अलग कोर्स के लिए अलग-अलग ड्यूरेशन इसकी रह सकती है। ऐसे ही डिग्री कोर्स के लिए भी अलग-अलग ड्यूरेशन रहती है। पीजी कोर्स आपका एक साल से लेकर दो साल तक का हो सकता है। फ्रेंड्स, अलग-अलग कोर्स होते हैं और जिनकी ड्यूरेशन अलग-अलग होती है। अब आप देखेंगे कि अगर आप paramedical कोर्स में एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कितना होता है। तो फ्रेंड्स, कुछ कोर्स के लिए आपको केवल टेंथ पास होना चाहिए और कुछ काफ़ी सारे ऐसे कोर्स होते हैं जिनमें एडमिशन के लिए आपको ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए, वो भी पीसीबी से। पीसीबी में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी रहता है। अगर आप इन कोर्स से ट्वेल्थ पास आउट नहीं हैं तो आपको यहाँ पे एडमिशन नहीं मिल पाएगा। और कुछ कोर्स होते हैं उनमें आपको ग्रेजुएशन मांगी जाती है। तो फ्रेंड्स, ऐसे आप इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को समझ तक सकते हैं paramedical कोर्स में एडमिशन के लिए। इसके बाद हम देखेंगे कोर्स लिस्ट क्या होता है। जी हाँ, paramedical के अंदर कौन-कौन से कोर्स होते हैं और इन्हीं में से हम टॉप कोर्स भी देखेंगे कि सबसे ज़्यादा जॉब स्कोप किन में रहता है। तो पहला जो आप कोर्स देख रहे हैं वो है मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी, जहां इसके आपको सर्टिफिकेट कोर्स भी मिल जाएगा, डिप्लोमा कोर्स भी मिल जाएगा और डिग्री कोर्स भी मिल जाएगा। इसके बाद अगर आप पीजी करना चाहते हैं मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी में तो इसके लिए आपको College मिल जाएंगे। इसमें आप देखेंगे वीएमएलटी होता है हमारा bachelor of medical lab technician. इसके अलावा डीएमएलटी होता है diploma in medical lab technician.
तो फ्रेंड्स ये है डीएमएलटी, काफ़ी अच्छा इसका स्कोप रहता है, काफ़ी वैकेंसीज आती हैं इसकी। इसके बाद है एक्सरे रेडियोग्राफर का, तो इसमें भी आप वी एक्स I D कर सकते हैं, bachelor in x ray radiographer. इसके अलावा आप इसका डिप्लोमा कोर्स भी कर सकते हैं, सर्टिफिकेट कोर्स भी आपको मिल जाएगा एक्सरे का। इसके बाद तीसरा जो कोर्स है वो है डायलिसिस टेक्नीशियन का। इसके आपको तीनों कोर्स मिल जाएंगे, डिग्री, डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्स। इसके अलावा आप एनेस्थीसिया टेक्नोलॉजी का भी कोर्स कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा जॉब स्कोप रहता है। ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट का आप बैचलर कोर्स भी कर सकते हैं। छठा कोर्स हमारा फिजियोथेरेपी, इसमें आप डिग्री डिप्लोमा कर सकते हैं। ऐसे ही सातवां कोर्स है ओटी टेक्नीशियन का, बोलते हैं जैसे हम ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी, इसमें आप बैचलर डिग्री भी कर सकते हैं, सर्टिफिकेट कोर्स का कोर्स भी इसका अवेलेबल है। फ्रेंड्स ईसीजी टेक्नीशियन का कोर्स भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा सीटी स्कैन, एमआरआई जो कि मेडिकल इमेजिंग टेक्नोलॉजी के अंतर्गत ये कोर्स आते हैं, इन्हें भी आप कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा जॉब स्कोप है। डेंटल का भी आप कोर्स कर सकते हैं फ्रेंड्स। इसके अलावा हम कुछ और कोर्स भी देखेंगे, जैसे हेल्थ इंस्पेक्टर का कोर्स है, ऑर्थो टेक्नीशियन का कोर्स भी आप कर सकते हैं, रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन का कोर्स आप कर सकते हैं, ऑक्सीजन टेक्नीशियन का कोर्स भी आप कर सकते हैं। काफ़ी फ्रेंड्स वैकेंसीज आई हैं अभी ऑक्सीजन टेक्नीशियन की। इसके अलावा आप कैथ लैब टेक्नीशियन का भी कोर्स कर सकते हैं। नेत्र सहायक का कोर्स होता है फ्रेंड्स, दो साल का डिप्लोमा होता है इसका। इसके अलावा आप TB and chest disease health visitor का भी कोर्स कर सकते हैं, मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नोलॉजी का कोर्स आपको मिल जाएगा। इसके अलावा डेंटल टेक्नीशियन का कोर्स भी आप कर सकते हैं। और इसके अलावा भी फ्रेंड्स काफ़ी सारे कोर्स आते हैं paramedical के अंदर, जिन्हें में काफ़ी अच्छा जॉब स्कोप है। फ्रेंड्स अब हम देखेंगे आगे कि टॉप गवर्नमेंट College कौन से हैं इसके। तो आप सभी को बता दूं, paramedical कोर्स के लिए कोई गवर्नमेंट College अलग से नहीं होता है। आपके जो मेडिकल College होते हैं जिनमें आपकी नर्सिंग होती है, एमबीबीएस होती है या फिर पीजी होती है, उन्हीं में paramedical कोर्स कराए जाते हैं। वो बैचलर कोर्स भी हो सकते हैं, डिप्लोमा कोर्स भी हो सकते हैं या सर्टिफिकेट कोर्स भी हो सकते हैं। तो आपके टॉप गवर्नमेंट College की अगर हम बात करें एमपी में, तो आप paramedical कोर्स अगर करना चाहते हैं अच्छे College से, तो इनमें आपको जीएमसी भोपाल मिल जाएगा, गांधी मेडिकल College भोपाल। इसके अलावा आप इंदौर के एमजीएम से भी कोर्स कर सकते हैं, Mahatma Gandhi memorial medical college Indore से। इसके अलावा फ्रेंड्स आप श्यामशाह मेडिकल College रीवा से भी कोर्स कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप चाहें नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल College जबलपुर से भी आप कोर्स कर सकते हैं। ये टॉप College है हमारे मध्य प्रदेश के अंदर paramedical कोर्स के लिए। इसके अलावा काफ़ी सारे नए मेडिकल कॉलेजेस हैं, जैसे हमारा विदिशा का मेडिकल College है, खंडवा का मेडिकल College है, रतलाम का मेडिकल College है, दिया दतिया का मेडिकल College है। यहाँ पर भी फ्रेंड्स काफ़ी सारे paramedical कोर्स कराए जा सकते हैं। इनमें जैसे ही एडमिशन स्टार्ट होंगे तो इसकी जानकारी भी आपको चैनल के माध्यम से मिल जाएगी, तो आप चैनल से जुड़े रहिएगा।
तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे स्टेट के कुछ टॉप गवर्नमेंट College जिनमें आप एडमिशन लेके Paramedical Course कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे फ़ीस कितनी लगती है Paramedical Course के लिए। फ्रेंड्स, ये आपके कोर्स पर डिपेंड करता है कि आप कौन सा कोर्स कर रहे हैं। जैसे अगर आप डिग्री कोर्स कर रहे हैं तो इसकी जो वार्षिक फ़ीस होती है ये सिक्सटी टू सेवेंटी के के लगभग रहती है। इसके अलावा आप डिप्लोमा कोर्स कर रहे हैं तो इसकी फ़ीस आपकी चालीस से पचास हज़ार के बीच की रहती है। अगर आप वही सर्टिफिकेट कोर्स कर रहे हैं तो इसकी जो फ़ीस है वो तीस से चालीस हज़ार के बीच रहती है। फ्रेंड्स, ये होगा हमारी फ़ीस का। फ़ीस इस प्रकार से रहती है। इसके बाद हम बात करेंगे एडमिशन प्रोसेस क्या रहती है। तो फ्रेंड्स, अभी तक तो मध्य प्रदेश में मेडिकल College में Paramedical Course करने के लिए एडमिशन प्रोसेस की हम बात करेंगे तो कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम यहाँ पे नहीं होता है। यहाँ पे आपको सीधे मेरिट के आधार पर एडमिशन मिलता है। जी हाँ, आपको ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए पीसीबी से। इसके आपकी जो मेरिट बनेगी वो इन्हीं सब्जेक्ट से बनती है। किन्हीं किन्हीं College में आपके ट्वेल्थ के पाँचों सब्जेक्ट लिए जाते हैं और किन्हीं मेडिकल College में केवल आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी ये तीनों सब्जेक्ट के नंबर के आधार पर मेरिट लिस्ट बनती है। इन्हीं के आधार पर आपको यहाँ पर एडमिशन मिलता है। अब हम बात करेंगे जॉब स्कोप की। तो जॉब स्कोप काफ़ी अच्छा है Paramedical में। जी हाँ, आपको प्राइवेट नौकरी तो बहुत ही आराम से मिल जाएगी। वही अगर गवर्नमेंट की आप ट्राई करते हैं तो इसमें भी आपको काफ़ी जल्दी जॉब मिल जाएगी, क्योंकि Paramedical स्टाफ की काफ़ी कमी है अभी। और इसकी कंपटीशन की बात करेंगे तो कंपटीशन भी फ़िलहाल कम है अभी Paramedical फील्ड में। अगर आप चाहें तो Paramedical Course कर सकते हैं, आपको जॉब मिलने में आसानी रहेगी। इसके अलावा हम बात करेंगे सैलरी कितनी मिलती है। तो फ्रेंड्स, पहले हम बात करेंगे प्राइवेट अगर आप कहीं पे काम कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको कितनी सैलरी मिलेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल में कर रहे हैं, आपके पास अधिक अनुभव है तो आपको अच्छी सैलरी मिल सकती है। जैसे हम बात करेंगे तो ट्वेंटी टू थर्टी के आपको सैलरी मिल सकती है प्राइवेट में। और वही अब हम गवर्नमेंट की बात करेंगे, वही अगर आप छोटी हॉस्पिटल्स में काम करते हैं तो वहाँ पे आपकी सैलरी बहुत कम भी हो सकती है। इसके अलावा अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आपको कम सैलरी मिलेगी। इसके अलावा अगर आपका गवर्नमेंट जॉब में सिलेक्शन होता है तो आपकी ट्वेंटी एट के से सैलरी स्टार्टिंग होती है Paramedical स्टाफ की। वहीं अगर और आखिर में यहाँ फ्रेंड्स आपकी सैलरी काफ़ी ज़्यादा भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, यही था Paramedical से रिलेटेड सारी हमने जानकारी कवर की है। अगर अभी आपको कोई समझने में परेशानी हो रही है तो आप कमेंट सेशन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। और Paramedical Course में जैसे ही एडमिशन स्टार्ट होंगे तो इसकी जानकारी भी आपको चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। तो चैनल सब्सक्राइब करके रखिएगा आप, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिएगा, क्योंकि Paramedical स्टाफ की अगर कोई भी न्यू अपडेट निकल के आएगी वैकेंसी से रिलेटेड तो इसकी जानकारी भी आपको मिल जाएगी। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।